सब्सक्राइब कैसे हैं आप लोग इस वीडियो में हम डॉक्टर बाबा साइब आम बढ़ेकर टेक्नोलोजी इनुवर्सिटी के बारे में बात करने हैं जिसको हम शॉट में बार्टू बोलते हैं बी ए टी यू तो बहुत सारे लोगों को पता होगा बार्टू नाम की एक इ इनुवर्सिटी है और इस इनुवर्सिटी का जो कैंपस है इसके अंदर आप डिरेक्ली आडिमिशन ले सकते हो यह कॉलेज भी है इसको एफिलेटड और सारे कॉलेज़ भी है कुछ कॉलेज़ हमने अल्वर्डे देखे जैसे कि नूटन कॉलेज ऑप इंजिनरिंग पून तो यहाँ पर अबावा सेव अंबड कर टेखनोलोजी इनुविश्ट नाम तो बता दिया मैंने आपको इस्टाब्लिश्मेंट देख सकते हो आप 1989 3033 DTE कोड है और यह ओफिस का कॉंटेक्ट है DTE region Mumbai district राइगड विद्यावियार प्यो पोस्ट ओफिस लोनेरे और यहाँ पर पिन कोड और वेबसेट का अडरेस देख सकते हो आप विजिट कर सकते हो इनुवरसिटी मैनेज़ड इनुवरसिटी मैनेज़ड एस्टेटस आपर देख सकते हो आट किलोमेटर दूर है वहाँ से कॉलेज लोनेरे बस्टॉप से सिर्फ देट किलोमेटर और मुंबई का एरपोर्ट है वहाँ से 160 किलोमेटर बेटेक डिगरी मिलेगी आपको और यहाँ अफिलेटेट मतलब EC कॉलेज के लिए अफिलेटेड है इसका कॉलेज ठीक है यहाँ पर होस्टेल अवेलेबल है बॉइस होस्टेल का इंटेक 560 है और फर्स्ट एर के लिए 180 सीट से गल्स होस्टेल का इंटेक 428 से और फर्स्ट एर के लिए 100 से तो आगे बात करते है कौनसे-कौनसे courses available है, तो civil है, computer है, IT है, electrical है, electronics and telecommunication है, electronics engineering with VLSI, यह course मुझे पहली बार यहाँ पर दिखा है, VLSI design and technology, जो लोग VLSI technology में interested है, वो लोग यह course ज़रूर यहाँ पर consider कर सकते हैं, chemical है, petrochemical भी काफी colleges में मुझे नहीं दिखा है, यहाँ पर दिख रहे हैं, दिख सकते हैं, और mechanical engineering, सब जगा पर 50 for 50 पर ज़्यादा 90 इंटे के NTC का और 30 इंटे के VLSI का, तो आगे बात करते हैं placement के बारे में, तो placement आप देख सकते हैं यहाँ पर, तो अगर बात करते हैं, तो 94 यहाँ पर परसेंटाइल प्लेस्मेंट होगा था, कॉलेज का, बराबर एक प्रॉनिक्स का, ठीक है, तो मैं यहाँ पर आपको placement के बारे में, उन्होंने ज़्यादा जानकर यह नहीं दिये, यहाँ पर, ठीक है, लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा, फी स्टक्चर के बारे में, तो फी स्टक्चर के अगर बात करते हैं, तो उनकी वेबसेट पर उन्होंने एक दिया है, PDF तो वहाँ से मैंने स्क्रीन्शोट लिया है, तो ओपन के लिए आप टोटल फी अगर देख सकते हैं, यह ओपन का कॉलम है, पूरा यहाँ पर हम टोटल कहाँ पर है, 83,000 है, ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं, 83,000 फी जे ओपन के लिए, EBC, EWS के लिए कितना बन जाता है, 76,000, तो यहाँ पर क्या बात है, टूशन फी सिर्क 15,000 है, लेकिन development fee बहुत जादा है, बाकी कॉलिजिस में क्या होता है, उल्टा होता है, development fee कम होता है, और tuition fee कम होता है, इसलिए development fee में कोई discount नहीं मिलता है, इसलिए EBC का भी fee structure लगबग open के जैसा ही है, उसके बाद, एक servicement TFWS का 68,000, और VG&T, SBC, OBC के लिए 47,000, तो यहाँ पर state level पर cut off होगा, क्योंकि university managed है, तो यहाँ पर cut off देख सकते हैं, open के लिए 61 percentile, EST के लिए 43 percentile, EST के लिए 52 percentile, civil engineering के बात करते हैं, मैं आगे आपको देखाना चाहता हूँ, computer का ठीक है, तो 88 percentile, तो बहुत सरे लोग है यहाँ पर admission लेना चाहते हैं, क्योंकि university managed है, अच्छा है, autonomous के जैसा ही है, इन्वर्सिटी है मतलब खुद का इनका curriculum, सिलाब, सब कुछ होता है, ठीक है, तो ENT1, ENT2, ENT3, 87 percentile, तो काफी high cut off है, computer engineering का भी यहाँ पर, तो आगे बात करते है, IT का, देख सकते हैं, आप video pause करके, categorize cut off दिया है, तो आगे बात करते है, electrical, उसका भी एक फूर्ट वीडियो pause करके, आप जरूर देख लेना, electronics and telecommunication का भी देख लेना, इसके बाद chemical का, आप देख सकते हो, बहुत सारे बच्चे बुच्चे सर्फ chemical के लिए, कौन से कौन से college बता हो, तो one of the, उन में से एक college हम बोल सकते हैं इसको, बरबर, तो, और petrochemical engineering का, काफी कम cut off यहाँ पर, mechanical का भी आप video pause करके देख सकते हो, तो मैं in short यह बता दूँ आपको, यह college भी है खुद, बरबर, इसमें ए इनवर्सिटी है, और इसमें अंडर college भी है, आप डिरेक्ली यहाँ पर आप admission ले सकते हो, इस इनवर्सिटी के अंडर आप पढ़ना चाहते हो, तो इस इनवर्सिटी के अंडर जितने भी colleges आते हैं, आपको जो portal है यह वहाँ पर actually दिया हुआ है, अबाट्टू को affiliated consequences आडमिशन का जो portal है आपका, FE 2022 महा CET पर, तो उसमें जाके आप list देखते हो, अगर आप इस college के अंडर पढ़ना, इस university managed syllabus में पढ़ना चाहते हो, तो बहुत सरी लंबी list वहाँ पर दी है, अगर बाट्टू से पढ़ते हो, तो क्या-क्या positive points है, वो comment section में जरूर बताएगा, क्योंकि बाकी जो newly admission लेने वाले बच्चे उनको जरूर हो जागा, और इस college के बारे में जो भी पता है, अगर किसी को authorized information पता है, तो जरूर comment, placement वगएरा कैसा है, अगर वो बता देना comment में ठीक है, तो रुखते हैं आपर यार, वीडियो को helpful लगाओ तो like जरूर कर देना, चानल को subscribe कर लेना, और मिलते हैं को और ऐसी informative वीडियो के साथ,